सौ रुपए हैं तुम्हारे पास।
ये कोई तरीका है भीख मांगने का?
Instagram reels हो गई, यूट्यूब वीडियोस हो गई, आजकल आप एक टाइप के वीडियोस देख रहे होंगे कि भाई इन्वेस्ट करो, जाके इन्वेस्ट करो, Stock Market में इन्वेस्ट करो, क्रिप्टोज में इन्वेस्ट करो, mutual funds में इन्वेस्ट करो। बहुत ज़्यादा कंटेंट आजकल आपकी भी फीड में सजेस्ट हो रहा होगा, मुझे भी बहुत ज़्यादा हो रहा था बहुत टाइम से। अरे क्या harman भाई कैसी बातें कर रहे हो यार, अभी तो हम स्टूडेंट हैं, अभी तो हमारी जॉब भी नहीं लगी है, investment के बारे में जान के हम क्या उखाड़ लेंगे। समझ रहा हूँ मैं तुम्हारी सारी बातें समझ रहा हूँ। पिछले चार पाँच महीने से मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा ऐसा कंटेंट कंज्यूम कर रहा था, बहुत ज़्यादा investment रिलेटेड चीज़ें देख रहा था एंड मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी है, मैं मजाक नहीं कर रहा, बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं अलग अलग सोर्सेज से ढूंढ ढूंढ के कि ये कैसे होता है, वो कैसे होता है, लोगों से पूछा, उन्हें फ़ोन किया, कईयों ने बताया, कईयों ने नहीं बताया। आज के इस वीडियो में मैं वो चार पाँच महीने की मेहनत को सम अप करने वाला हूँ। आज मैं एक ऐसी वीडियो बना रहा हूँ, अगर ये वीडियो मुझे चार पाँच महीने पहले किसी ने दी होती तो शायद मुझे इतनी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बाकी इट्स योर चॉइस। स्टार्ट करते हैं आज के अमेजिंग सेशन को। आज बात होने वाली है पैसे की। देखो, पैसा है, हमने कहीं से पैसा कमाया, कहीं से जॉब कर ली, किसी ने हमें कुछ पैसा दे दिया, वो पैसा हमने सेविंग्स अकाउंट में डाल लिया। सेविंग्स अकाउंट मतलब आप अलग अलग बैंक अकाउंट खुलवाते होंगे अपना, सिंपल बैंक अकाउंट की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, चाहे एच डी एफ सी चाहे आई सी आई सी आई, कोई भी बैंक हो, आपने वहाँ अपना पैसा डाल दिया। अब आपको कुछ परचेस करना है, आपने पेटीएम के थ्रू पेमेंट कर दी, आपको कोई चीज़ खरीदनी है, आपने बैंक अकाउंट से पेमेंट कर दी, पैसा निकलवा लिया, कैश निकलवा लिया। तो ये एक साइकिल है जो चलती रहती है, कमाते हैं, सेविंग्स अकाउंट में डालते हैं एंड उसको यूज़ करते रहते हैं। पहला तो ये समझने की हमें ज़रूरत है। सेकंड चीज़ जो आज के वीडियो में हम थोड़ी बहुत बात करेंगे इसके ऊपर, जो समझाना ज़रूरी है, वो है तुम्हारा इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन मतलब Mehengai समझ लो, ठीक है। Mehengai बढ़ती है टाइम से। दस साल पहले जो चीज़ दो तीन रुपए की थी, आज शायद वो बारह तेरह पचास पता नहीं कितने रुपए की आती होगी, समझ रहे हो इस चीज़ को। तो इंडिया की अगर हम एवरेज परसेंटेज अगर हम निकालें तो अराउंड पाँच परसेंट मान के चल रहे हो इन्फ्लेशन होती है, मतलब पाँच परसेंट चीज़ें महंगी हो जाती हैं। आज जो चीज़ सौ रुपये की है, अगले साल वो एक सौ पाँच रुपये की मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। तो Mehengai बढ़ती रहती है, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे तुम्हें एक बहुत इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल देता हूँ। लेट सपोज तुम्हारे पास दस लाख रुपए हैं, तुमने अपने सेविंग्स अकाउंट में वो दस लाख रुपए डाल दिए। अब वो जो दस लाख रुपए हैं, अब तुमने उसे सेविंग्स अकाउंट में दस साल तक रहने दिया, कुछ नहीं किया, छेड़ा नहीं, दस साल तक रहने दिया। सेविंग्स अकाउंट में आपको दो से तीन परसेंट का रिटर्न मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है। मतलब आपका पैसा अगर सौ रुपये था तो वो एक सौ दो रुपये हो जाएगा एक साल बाद। तो दो तीन परसेंट आपको मिल रहा है आपके सेविंग्स अकाउंट से, ठीक है। दूसरी तरफ Mehengai भी हर साल पाँच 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 परसेंट से बढ़ रही है। तो क्या दस साल बाद आपको लगता है कि आपका पैसा बढ़ा है? दस साल बाद दस लाख की वैल्यू बढ़ी नहीं होगी, दस साल में दस लाख की वैल्यू उल्टा कम हो गई। इतना ज़्यादा इन्फ्लेशन बढ़ गया उस टाइम में और आपका पैसा उस स्पीड से ग्रो नहीं हुआ। तो अब तुम समझ रहे हो कि इन्फ्लेशन एक ऐसी चीज़ है जो अंदर से हमें खा रही होती है, हमारे पैसे को खा रही होती है, बट हमें पता भी नहीं चलता है इस चीज़ के बारे में। हर कोई चाहता है कि उसका पैसा बढ़े, वो और ज़्यादा अमीर होता चले जाए, और यहीं से आता है यार investment का कॉन्सेप्ट। और आज मैं तुम्हें ज़ीरो से लेके हीरो बनाने वाला हूँ investment के कॉन्सेप्ट के अंदर।
स्टार्ट करते हैं बहुत बेसिक चीज़ों से, एकदम ईजी लाइफ का प्रैक्टिकल एग्जाम्पल तुम्हें देता हूँ investment क्या है। ठीक है, तो इस फोन से अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये आईफोन 12 मैंने थोड़े टाइम पहले परचेज किया था। मैं यूट्यूब पे वीडियोस बनाता हूँ, व्लॉग्स बनाता हूँ, तो ये मेरे लिए एक investment है बिकॉज मैं इसके थ्रू अच्छे व्लॉग्स बनाऊंगा, अच्छी क्वालिटी के व्लॉग्स बनाऊंगा, उस पर ज़्यादा व्यूज़ आएंगे, मेरे को स्पॉन्सरशिप मिलेगी, मैं और पैसा कमाऊंगा, यूट्यूब एड से पैसा कमाऊंगा। ये लैपटॉप मेरे सामने पड़ा हुआ है, ये लैपटॉप का मैं यूज़ करके पता नहीं कितना पैसा ऑलरेडी कमा चुका हूँ, तो ये मेरे लिए investment है। चाहिए मैंने इस पर एक लाख से ज़्यादा लगाए हैं बट उससे ज़्यादा इसने मुझे दिया है, तो ये एक तरीके की investment है। एक investment होती है जो तुम Learning पे करते हो, तुम बुक्स पढ़ते हो, तुम कोर्सेज परचेज करते हो, वो सबसे बड़ी investment है जो तुम्हें बहुत ज़्यादा रिटर्न देगी। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ इंडिया के फर्स्ट हायरिंग टूर्नामेंट प्लेटफॉर्म के बारे में, जो है रीलेवल। अगर आप एक स्टूडेंट हो और आपके पास स्किल्स हैं, लेट सपोज आपको बिजनेस डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा पसंद है, या आपको फ्रंट एंड डेवलपमेंट पसंद है, या शायद आपको बैक एंड डेवलपमेंट पसंद है, तो आप रीलेवल के टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट कर सकते हो। कभी-कभी ऐसा होता है कि स्किल्स तो होती है बट यार कॉलेज अच्छा नहीं होता तो अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा नहीं मिल रही होती, नेटवर्क अच्छा नहीं होता, या शायद आपके कॉलेज में कंपनीज ही नहीं आ रही होंगी। So basically if you have the required skills then you can participate in the Relevel hiring tournament, irrespective of your college, irrespective of your branch. किसी भी कॉलेज में हो, किसी भी ब्रांच में हो, आप पार्टिसिपेट कर सकते हो रीलेवल के टूर्नामेंट में। चाहिए तो बस स्किल्स, अगर आप अच्छा परफॉर्म करते हो तो जो टॉप कंपनीज हैं लाइक रेजर पे, अर्बन कंपनी, अपग्रेड, यहाँ पे आपको प्लेसमेंट मिल सकती है। अप टू 15 लैक्स का सीटीसी आपको देखने को मिलता है। अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हो जो स्क्रीन में आ रहा है, इस कोड को यूज़ करने से आपको 10% ऑफ मिलेगा, जो मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट है। आप ज़रूर से चेकआउट कीजिए, नीचे जाइए डिस्क्रिप्शन में, 22 जून इसकी लास्ट डेट है, उससे पहले रजिस्टर कर लीजिएगा। 26 जून को टूर्नामेंट स्टार्ट हो जाएगा। For more details check out the link in the description. Next type की investment की बात करते हैं। बचपन में मुझे लगता था कि यार मेरे घर वाले क्यों बिना बात गोल्ड परचेस कर रहे हैं, गोल्ड में क्यों पैसा लगा रहे हैं। मेरे को नहीं पता था कि यार गोल्ड एक एसेट है जिस पे अगर हम अभी पैसा लगाते हैं, अगर हम उस पर 1 लाख लगाते हैं तो शायद एक साल बाद वो 1,10,000, 1,20,000 का हो जाएगा। कुछ ना कुछ इसकी वैल्यू बढ़ने वाली है ओवर द टाइम. मुझे नहीं पता था, बट ये एक investment है। आप प्रॉपर्टीज़ परचेज करते हैं, प्रॉपर्टीज़ अभी आपने 1 करोड़ का कुछ खरीदा, वो आगे जाके 1.5 करोड़ का शायद हो जाएगा, कभी वो 2 करोड़ का हो जाएगा, पता नहीं कितने का हो जाएगा। तो ये सब होते हैं यार तुम्हारे assets. तुमने देखा होगा तुम्हारे घर वाले फिक्स्ड डिपॉजिट्स में पैसे डालते हैं, ठीक है, तो फिक्स्ड डिपॉजिट्स भी एक तरीके की investment है। आप investment करते रहते हो, आपको अराउंड सेवन टू एट परसेंट का वहाँ पे रिटर्न मिलता है। तो सेवन टू एट परसेंट आपको फिक्स्ड डिपॉजिट देता है एंड इन्फ्लेशन 5% है, तो मतलब आपको सिर्फ 2-3% ही एक्स्ट्रा मिल रहे होते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट से भी। तो फिक्स्ड डिपॉजिट इतना ज़्यादा रिस्की नहीं होता है, लेकिन हाँ ठीक होता है कि आपका पैसा सेफ रहेगा। अगर आपकी एज ज़्यादा हो चुकी है, आप ज़्यादा रिस्क नहीं ले सकते हो, तो आप फिक्स्ड डिपॉजिट में पैसा डाल सकते हो, धीरे धीरे आपका पैसा ग्रो करता रहेगा। लेकिन आज के वीडियो में मैं तुम्हें बताने वाला हूँ stock market के बारे में, बेसिक से लेके एडवांस तक, कि भाई stock market क्या होता है, stock market में पैसे डलते कैसे हैं, सारी चीज़ें आज के वीडियो में बताऊंगा।
Stock market में बहुत सारी कंपनीज रजिस्टर्ड होती हैं एंड उन कंपनीज के आप शेयर्स परचेज कर सकते हैं। लेट सपोज एक कंपनी है एच डी एफ सी बैंक। अब एच डी एफ सी बैंक के आपने दस हज़ार के शेयर खरीद लिए। इसका मतलब क्या है कि आप एच डी एफ सी बैंक के दस हज़ार के मालिक बन चुके हैं और आपने वो दस हज़ार उन्हें दे दिए हैं और वो दस हज़ार वो यूज़ करके आगे ग्रो करने की कोशिश करेंगे। हमेशा सब ग्रो करने की कोशिश करते हैं। अगर वो कंपनी ग्रो करती है तो जितना वो ग्रो करती है, जिस परसेंट से वो ग्रो करती है, आपका पैसा भी उसी परसेंट से ग्रो करता है। अगर वो कंपनी ग्रो नहीं करती है तो आपका पैसा लॉस में चले जाता है। इसीलिए कहा जाता है कि Stock Market में बहुत दिमाग से पैसा लगाना चाहिए, Stock Market में ऐसी हवा में पैसा नहीं लगाना चाहिए क्योंकि Stock Market रिस्की होता है। अगर कंपनी डूब रही है तो आपका पैसा भी डूब रहा है। अब एक और चीज़ बताता हूँ, अगर आप इंडियन Stock Market में पैसा लगाते हैं, इंडिया की कंपनीज में अगर बेसिकली आप पैसा लगा रहे हैं, तो इनडायरेक्टली, इनडायरेक्टली क्या, directly you are contributing towards the growth of India. आप इंडिया की टॉप कंपनीज में अगर पैसा डालते हो तो आप पैसा दे रहे हो उन कंपनीज को कि ये लो मेरा पैसा, आप इस पैसे का यूज़ करो और ग्रो करो। जिस परसेंट से आप ग्रो करोगे मेरा पैसा भी उसी परसेंटेज से ग्रो करेगा। जो कंट्री की पॉपुलेशन है, जितना ज़्यादा लोग Stock Market में पैसा डालेंगे, बेसिकली हम उतना ज़्यादा ग्रो करेंगे एज अ कंट्री। तो बहुत अच्छी चीज़ होती है कि आप इन्वेस्ट कर रहे हो। Stock Market को कई लोग कहते हैं कि ये एक जुआ है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जब भी आप Stock Market में पैसा डालना चाहते हो, आप किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हो, तो आपको उस कंपनी की पास्ट परफॉर्मेंसेस देखनी पड़ती है कि पिछले दस पंद्रह साल, पाँच साल, दो साल उस कंपनी ने क्या रिटर्न दिए हैं, वो कंपनी क्या कर रही है। आपको पढ़ना पड़ता है कंपनी के बारे में कि कंपनी के फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, वो आगे क्या करना चाहती है। यहाँ पे हम एग्जांपल लेते हैं, कोविड आया तो ठीक है, कोविड के टाइम पे फार्मा जो सेक्टर था, फार्मा सेक्टर तो ऑब्वियसली ग्रो करना ही था, तो लोगों ने जिन्होंने उस पर पैसा डाला होगा उनका पैसा बढ़ा भी होगा। अब किसी ने ऐसी किसी कंपनी पे लगा दिया होगा जो ऑफलाइन ऑपरेट करती है, तो लॉकडाउन की वजह से वो सारा पैसा डूबा भी होगा, काफ़ी हद तक डूबा भी होगा। अब मैं तुम्हें दो इंटरेस्टिंग एग्जांपल्स देना चाहूँगा जो देखकर तुम्हें बहुत इंटरेस्टिंग सा लगेगा और तुम शॉक हो जाओगे। सबसे पहले मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ विप्रो के बारे में। ये मैंने विप्रो का चार्ट खोल रखा है शेयर प्राइस का कि पहले एक शेयर कितने का मिलता था और अब कितने का मिल रहा है। तो लेट सपोज मैं ऐसे ही रैंडमली देख लेता हूँ, अगर तुमने दो हज़ार आठ दस अक्टूबर को इसका एक शेयर खरीदा होता इस कंपनी का जिसका नाम है विप्रो, तो उसकी प्राइस थी फिफ्टी नाइन रुपीज़ और आज के टाइम पे एक शेयर की प्राइस हो गई है फाइव फोर्टी सेवन रुपीज़। ठीक है, तो इतने पॉइंट पे तुम्हारे एक शेयर की प्राइस दस गुना हो गई है। मतलब अगर तुमने एक लाख लगाया होता तो वो दस लाख हो गया होता। इस तरीके से Stock Market ऑपरेट करती है। तो यहाँ पे अगर मैं इसे फाइव इयर्स कर देता हूँ तो पाँच साल में इसने one sixty seven point nine one मतलब वन सिक्सटी एट परसेंट की ग्रोथ दी है। मतलब आपका पैसा वन सिक्सटी एट परसेंट बढ़ा है अगर आपने इसमें लगाया होता। डिक्सॉन एक कंपनी है, इस पर मैंने भी थोड़ा बहुत इन्वेस्ट कर रखा है। इसका तो ग्राफ और ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अभी एक साल पहले दो हज़ार बीस में जब हमारा ये कोविड का सीन स्टार्ट हुआ था, तब अगर आपने इसमें पैसा लगाया होता तो 2020 में इसके एक शेयर की प्राइस थी 790 और आज इसके एक शेयर की प्राइस कितनी हो गई है, 4260 रुपये। और थोड़ा पीछे जाते हैं, 2019 में इसकी एक शेयर की प्राइस थी 410 420 के बीच में और आज इसकी प्राइस है 4260। तो ये 10 गुना हो चुका है एक साल के अंदर, ठीक है। तो ये शेयर कितना ज़्यादा तगड़ा है, कितनी ज़्यादा इसमें इसने ग्रोथ दी है। तो इसी तरीके से यार हमें देखना पड़ता है कौन सी कंपनी पे इन्वेस्ट करना है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा कि भैया हमें भी इन्वेस्ट करना है, बताओ होता कैसे है ये प्रोसेस। अभी ना मज़ा आ रहा है देख के भाई, ग्राफ वगैरह देख रहे हैं, बट ये हम कैसे परचेज कर सकते हैं। तुम्हारा जो सेविंग्स अकाउंट होता है उसके अंदर तुम पैसे डालते हो, ठीक है, उसके अंदर तुम शेयर नहीं डाल सकते। लेकिन एक अकाउंट होता है जिसका नाम होता है डीमैट अकाउंट। डीमैट अकाउंट के अंदर आपके शेयर्स स्टोर होते हैं। जैसे सेविंग्स अकाउंट में पैसा स्टोर होता है, डीमैट अकाउंट में आपके कंपनीज के शेयर स्टोर होते हैं। तो मतलब अगर आपको स्टॉक्स खरीदने हैं तो आपको डीमैट अकाउंट की ज़रूरत पड़ेगी। अब बहुत सारे ब्रोकर्स हैं जो आपको डीमैट अकाउंट खुलवा के दे देंगे। बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस हैं जो सिर्फ आप अपने फ़ोन में इंस्टॉल करेंगे या अपने लैपटॉप में डॉट कॉम चलाएंगे एंड वो खुल जाएगा और आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा। मैं यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स देता हूँ। सबसे पहला है Zerodha, सेकंड ग्रो ऐप भी है, थर्ड है अपस्टॉक्स। ऐसे बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं। मैं पर्सनली आपको सजेस्ट करना चाहूँगा Zerodha. This video is not at all sponsored, किसी ब्रांड ने मेरे को स्पॉन्सर नहीं किया है। अगर कर देते तो मैं बहुत खुश होता, बिकॉज इतनी अच्छी चीज़ प्रमोट कर रहा हूँ, उसके बाद अगर स्पॉन्सरशिप भी मिल जाती तो भाई सोने पे सुहागा, मैं वो पैसा इन्वेस्ट कर देता। मैं पर्सनली Zerodha यूज़ करता हूँ और मैक्सिमम इन्वेस्टर Zerodha ही यूज़ करते हैं। नंबर वन ब्रोकिंग ऐप है ये पूरे इंडिया का। तो Zerodha में क्या है, आप Zerodha की वेबसाइट पे जाइए या तो आप Zerodha का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पे डिटेल्स वगैरह जो भी आती रहेंगी वो देते रहो। जैसे आपका पैन कार्ड मांगेंगे, आपका आधार कार्ड मांगेंगे, वो सब वहाँ पे फोटोज़ वगैरह उन्हें देते रहो, आपका अकाउंट बन जाएगा। दो सौ रुपये मेरे ख्याल आपके लगेंगे। मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप मेरा लिंक यूज़ करोगे तो कुछ पॉइंट्स वगैरह का इनका सीन रहता है, आपको भी फ़ायदा होगा, मेरे को भी फ़ायदा होगा। अगर आपको नहीं पता है तो आप डायरेक्टली मेरा लिंक यूज़ कर सकते हैं, मेरे लिंक से आप सीधा Zerodha के अकाउंट में चले जाएंगे, आपका डीमैट अकाउंट बनना स्टार्ट हो जाएगा। दो तीन दिन लगेंगे, आपका डीमैट अकाउंट खुल जाएगा। अब Zerodha के कुछ ऐप्स होते हैं। पहला ऐप होता है काइट, दूसरा ऐप है कॉइन, तीसरा ऐप है स्मॉल केस। मैं इस वीडियो में ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा, अभी मैं स्टॉक्स की ज़्यादा बात कर रहा हूं, तो मैं आपको काइट के बारे में बताऊंगा। काइट ऐप से आप ऐसे स्टॉक्स परचेज कर सकते हैं। जब आप काइट ऐप खोलते हैं ना, तो आप वहां पे लिटरली सर्च कर सकते हो H D F C bank and खरीद सकते हो। आपको I T C खरीदना है, आप खरीद सकते हो, ठीक है, ऐसा होता है। अब कॉइन ऐप है, कॉइन ऐप में आपको बहुत सारे mutual funds मिलेंगे। mutual funds क्या होते हैं कि मुझे स्टॉक्स के बारे में ज़्यादा नहीं पता, मुझे नहीं पता कि भाई एच डी एफ सी का खरीदना है, I T C का खरीदना है, डिक्सॉन खरीदना है, मुझे नहीं पता, मेरे को इतनी टेंशन नहीं चाहिए। मैं बेसिकली अपना पैसा एक ऐसे बंदे को दे दूंगा जिसको इसकी नॉलेज है, वो इन्वेस्ट करता रहेगा मेरा पैसा, मुझे थोड़ा बहुत रिटर्न मिलता रहेगा, दस बारह परसेंट जितना भी होता है म्यूचुअल फंड का।
वो मुझे मिलता रहेगा, बाकी वो थोड़ा बहुत पैसा वो ब्रोकर रख लेगा, ठीक है। तो एक होता है म्यूचुअल फंड। मैं म्यूचुअल फंड की इस वीडियो में बात नहीं करूंगा, फ्यूचर में ऐसी वीडियोस बनाता रहूंगा, तो अगर तुम्हारा रिस्पॉन्स अच्छा आता है तो डेफिनेटली फ्यूचर में सारी चीज़ें एक्सप्लेन डिटेल में करके दिखाऊंगा। ये वीडियो बहुत लंबा होता जा रहा है, लेकिन अभी मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज़ के बारे में बताने वाला हूँ जो है कंपाउंडिंग। ये जो मैंने आपको जितनी भी फिगर्स बताई है, ये सब जो मैंने आपको बताया है कि आपका पैसा बढ़ेगा, ये होगा, जैसे अभी आपको इतने सारे ग्राफ्स मैंने दिखाए, भाई साहब ये कंपाउंडिंग की पावर है। अब मैं आपको कंपाउंडिंग की पावर सिखाता हूँ। मतलब कंपाउंडिंग तो आपने पढ़ा होगा, मैं आपको एक बार जल्दी से एक एग्जांपल दे देता हूँ। लेट सपोज आपने 100 रुपये डाले, आपको उसमें 10% का प्रॉफिट हुआ, मतलब आपके पास 110 रुपये हैं। अब नेक्स्ट टाइम जो 10% आपको प्रॉफिट होगा तो वो 100 रुपये पे नहीं होगा, वो 110 पे होगा। ये होता है कंपाउंडिंग, ठीक है। कंपाउंडिंग ना यार क्या कर देता है ना आपके पैसे के साथ। अब इसकी पावर ना मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ। मैं आपको अपनी वीडियोस में क्या बोलता हूँ कि यार कॉलेज में ना थोड़ी अर्निंग सोर्स निकालो, कैसे भी करके थोड़ा साइड हसल वाइड हसल निकालो यार, कुछ करो काम अच्छा खासा, खासा कुछ स्किल वगैरह करो। मैं क्यों कहता हूँ, 20 से अगर आप इन्वेस्टिंग स्टार्ट करते हो और आपका दोस्त है जो एम बी बी एस कर रहा है, जो अभी एम डी करेगा, फिर वो जॉब लेगा, 30 साल की उम्र में जॉब स्टार्ट करेगा, लेकिन आप 20 साल से investment, investment कर रहे हो। अगर आप 20 साल से investment कर रहे हो और वो 30 साल से investment स्टार्ट करता है और आप दोनों 40 या मान लो 50 साल तक आप करते हो, 50 की उम्र तक करते हो, तो आप 20 से 50 तक करोगे, वो कितने से करेगा, वो 30 से 50 तक करेगा। और आप दोनों सेम अमाउंट ऑफ मनी डालोगे, ऐसा नहीं है कि आपने ज़्यादा डाल दिया या उसने कम डाल दिया। स्टिल सेम पैसा डालने पे भी आपने 10 साल पहले स्टार्ट किया था तो आपकी Wealth उससे डबल होगी। अगर उसकी Wealth 10 करोड़ है तो आपकी Wealth 20 करोड़ होगी। ये पावर होती है investment की। 10 साल के गैप में आपका जो investment है वो डबल हो जाता है, आपका जो Wealth है वो पूरा डबल हो जाता है। आई होप ये एग्जाम्पल से तुम्हें पावर ऑफ कंपाउंडिंग समझ आई होगी। इसीलिए सब कहते हैं कि जल्दी इन्वेस्ट करो, जल्दी इन्वेस्ट करो, बिकॉज आप जितना जल्दी इन्वेस्ट करते हो, अमाउंट ज़्यादा मैटर नहीं करता, जितना जल्दी इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर देते हो उतना आपको फ़ायदा मिलेगा। तो अगर मंथ में आप 1000 रुपये सेव कर पा रहे हो, 2000 आपकी मर्जी है, आप 500 रुपये सेव कर पा रहे हो और वो 500 रुपये आप इन्वेस्ट कर रहे हो, अभी वो नंबर आपको छोटा लग रहा होगा, लेकिन आपकी जॉब लग जाएगी या कोई साइड हसल आप करोगे तो आप धीरे धीरे इंक्रीज करोगे ना, वो नंबर आज आपके लिए छोटा होगा, लेकिन आज से 30 साल बाद जब वो आप देखोगे ना तो वो बढ़ बढ़ के लाखों रुपए बन चुके होंगे। और यही होता है पावर ऑफ इन्वेस्टिंग। मैंने investment स्टार्ट कर दी है, ये वीडियो मैं बहुत पहले भी बना सकता था, बट आज के टाइम पे कुछ लैक्स मैंने अपने stock market के अंदर डाल दिए हैं, ज़्यादा भी नहीं है, कम भी नहीं है, कुछ पैसा मैंने इन्वेस्ट कर दिया और मैं रोज़ नई चीज़ें सीख रहा हूँ और ऐसे ही मैं ऐसी वीडियोस तुम सबके लिए लेके आता रहूँगा। मेरा गोल है कि मैं आगे बहुत सालों तक इन्वेस्ट करूँगा। Stock market में आपको 1-2 साल के अंदर अच्छे रिटर्न नहीं मिलेंगे, आपको वेट करना पड़ेगा 10, 15, 20, 30, 40, 50 सालों के लिए, तब आपका पैसा बहुत ज़्यादा होगा, आपकी एक्चुअल Wealth तब बनेगी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी ही वीडियोस मैं लेके आता रहता हूँ। यहाँ पे आप साइड में देख रहे होंगे स्टोरीज आजकल मैं कवर कर रहा हूँ, इंटरेस्टिंग वीडियोस कवर कर रहा हूँ। मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, आप लोग इन वीडियोस को देखिए। I hope ये वीडियो पसंद आई होगी, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, सब्सक्राइब कर दो इस चैनल को, ऐसी वीडियोस आती रहती है मेरे चैनल पे। मिलते हैं ऐसी किसी और स्पेशल वीडियो में, टिल then bye bye.